Welcome again to learn with Ditiman. तो जैसा कि आपको पता है आपका आज टेस्ट है, आप लोगों ने तैयारी बहुत अच्छे से कर ली होगी। तो टॉपिक आपको बता दिए गए थे, सिलेबस के अकॉर्डिंग टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। कितने क्वेश्चन आप कर पाएंगे ये आप कमेंट बॉक्स में बाद में बताइएगा। और आपको बिल्कुल अच्छे से क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट करने हैं, ध्यान से करना है। इसी तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में ही आएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। और कई बच्चे जिन्होंने नहीं पढ़ा है और बिना पढ़ के देते हैं पेपर, तो वो भी अपना आकलन करेंगे कि कितने क्वेश्चन जो हैं वो बिना पढ़े करते हैं। ठीक है, तो इसलिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है और इसीलिए बार-बार कहा जाता था कि क्वेश्चन सीरीज जो करवाई जा रही है उन पर विशेष ध्यान दें। क्वेश्चन वन है, सूरसेन महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो आपने कॉपी पेन उठा लिया होगा, स्टार्ट हो जाइए फटाफट से। यदि आपने सही करेंगे तो वन मार्क्स अपने आप को देना और नहीं करेंगे तो वहां आप जीरो मार्क्स देना। सूरसेन महाजनपद की राजधानी क्या थी? ऑप्शन देखिए, कन्नौज, मथुरा, वैशाली और भज्जी। तो इन चारों में से कौन सा सही आपका आंसर होगा? बिल्कुल ईमानदारी से करना है, बिल्कुल चीटिंग नहीं करनी है और ना ही गलत करने पर अपने आप को आंसर देना है। तो इसका सही आंसर होगा, आपने लगा लिया होगा क्योंकि इतना ही टाइम आपको एग्जाम में भी मिलता है। इसका सही आंसर है मथुरा। तो यदि आपने मथुरा सही किया है तो अपने आप को वन मार्क्स दे दीजिए। क्वेश्चन टू है, मैगस्थनीज किसके दरबार का राजदूत था? मैगस्थनीज किसके दरबार का राजदूत था? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़कर और फिर ऑप्शन देखिए, चंद्रगुप्त प्रथम, अशोक, बिंदुसार या सेल्यूकस निकेटर। तो आपने आंसर लगा लिया होगा, इसका सही उत्तर होगा Seleucus Nicator. Next question third, Ashoka ने किस शिलालेख के अनुसार बुद्ध के त्रिरत्नों के प्रति अपनी आस्था प्रकट की? अशोक ने किस शिलालेख के अनुसार बुद्ध के त्रिरत्नों के प्रति अपनी आस्था प्रकट की? ऑप्शन देखिए, भाब्रू शिलालेख, मास्की और गुर्जरा शिलालेख, गिरनार शिलालेख या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से आपका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन इसी तरीके के लुभावने होते हैं कि हम गलत कर देते हैं, लेकिन आपने तो क्वेश्चन सीरीज में इसी तरीके से पढ़ा है, क्वेश्चन और सीधा उसका आंसर, तो आप गलत नहीं टिक करेंगे। इसका सही आंसर होगा भाब्रू शिलालेख। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर, स्थायी सेना वेतन और हुलिया प्रथा प्रारंभ की किसने की थी? स्थायी सेना वेतन और हुलिया प्रथा, तो ये दिल्ली सल्तनत काल से ये क्वेश्चन आपका लिया गया है। फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, बलबन या गयासुद्दीन तुगलक। तो फटाफट सोचिए इसका सही आंसर।
तो इसका आंसर है Alauddin Khilji. Next question five, Barni किसके दरबारी इतिहासकार थे? बर्नी किसके दरबारी इतिहासकार थे? क्वेश्चन वन देखिए, अलाउद्दीन बलबन, फिरोज शाह तुगलक या इल्तुतमिश। ठीक है, तो ये अलाउद्दीन खिलजी है, बलबन, फिरोज शाह तुगलक और इल्तुतमिश। इनमें से सही उत्तर आपका क्या होगा? देखिए 25 में से 24 आपके सही आंसर होने ही चाहिए, तभी आपकी जो तैयारी है वो अच्छी है, और यदि नहीं है तो रिवाइज करिए क्वेश्चन आंसर सीरीज को। तो इसका सही आंसर होगा Firoz Shah Tughlaq. Next question six, Ashoka के अभिलेखों को पढ़ने में प्रथम बार सफलता किसे मिली? अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में प्रथम बार सफलता किसे मिली? ऑप्शन देखिए, ब्रीडेन को, एंटियोकस को, डायमेकस को या जेम्स प्रिंसेप को। तो पहली बार सफलता किसे मिली अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में? ब्रीडेन, एंटियोकस, डायमिकस या जेम्स प्रिंसेप। तो बिल्कुल इसका सही उत्तर क्या होगा? आपने लगा लिया है कि इसका सही उत्तर है जेम्स प्रिंसेप। तो जिन लोगों ने जेम्स प्रिंसेप को लगाया है वो अपने आप को एक मार्क्स दे। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन, अर्थशास्त्र में उल्लेखित 18 विभागों को किस नाम से जाना जाता था? अर्थशास्त्र कौटिल्य द्वारा लिखित, तो उसमें जो 18 विभाग हैं उनको किस नाम से जाना जाता था? देखिए, ऑप्शन ए तीर्थ, ऑप्शन बी वित्त विभाग, सी है राजनीतिक विभाग या डी है सद्र उल सुद्र। तो इनमें से सही उत्तर क्या होगा? इसका सही आंसर है तीर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन एट, मुगल काल में दीवान ए वित्त विभाग का प्रमुख या प्रधान कौन था? मुगल काल में दीवान ए वित्त विभाग का प्रमुख या प्रधान कौन था? ऑप्शन देखिए, दीवान ए मुस्तकराज, सदर मीरे समा, काजी उल कुजात, दीवाने समा। इन चारों में से सही आंसर क्या होगा? दिल्ली प्रशासन और मुगल प्रशासन, यहाँ से प्रश्न आपके आएगा ही। मुगल काल में दीवाने वित्त विभाग का प्रमुख या प्रधान कौन था? तो इसमें सही उत्तर है सदर मीरे समा। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन, महर्षि पतंजलि किस शासक के वंश में थे? महर्षि पतंजलि बहुत फेमस नाम है, किस शासक के वंश में थे? ऑप्शन देखिए, सातकर्णी, कनिष्क, पुष्यमित्र शुंग या हर्षवर्धन।
फैक्चुअल क्वेश्चन है, क्वेश्चन देखते ही आंसर जो है वो आपको पता लग जाना चाहिए। इसका आंसर होगा पुष्यमित्र शुंग। नेक्स्ट क्वेश्चन टेन, सातवाहन वंश का प्रतापी शासक जिसने पश्चिमी क्षत्रपों की शक्ति नष्ट कर अपने वंश की नींव रखी। सातवाहन वंश का प्रतापी शासक जिसने पश्चिमी क्षत्रपों की शक्ति नष्ट कर अपने वंश की नींव रखी। ऑप्शन देखते हैं, तेईसवां शासक गौतमीपुत्र सातकर्णी, इक्कीसवां शासक गौतमीपुत्र सातकर्णी, बाईसवां शासक गौतमीपुत्र सातकर्णी या चौबीसवां शासक गौतमीपुत्र सातकर्णी। तो देखिए ऑप्शन से हमें कोई भी लेना देना नहीं होता है क्योंकि हमने क्वेश्चन का सही आंसर याद किया हुआ है और आप बिल्कुल सही करेंगे इसका आंसर। इसका आंसर है तेईसवां शासक गौतमीपुत्र सातकर्णी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस गुप्त साम्राज्य के शासक ने महाराजा अधिराज की पदवी धारण की? वो कौन सा शासक था गुप्त साम्राज्य का जिसने महाराजा अधिराज की पदवी धारण की? ऑप्शन है चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त या श्रीगुप्त। इसका आंसर होगा चंद्रगुप्त प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व, किस बौद्ध ग्रंथ में बताया गया है कि महाजनपदों की संख्या सोलह थी? किस बौद्ध ग्रंथ में बताया गया है कि महाजनपदों की संख्या सोलह थी? लास्ट ईयर एक क्वेश्चन आया था। भगवती सूत्र, सुत्त पिटक, अंगुत्तर निकाय या विनय पिटक। तो इसका सही उत्तर होगा, देखिए पांच सेकंड से ज्यादा का टाइम तो नहीं लगना चाहिए, आंसर होगा इसका अंगुत्तर निकाय। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, शक विजय के बाद चंद्रगुप्त द्वितीय ने, चंद्रगुप्त द्वितीय यानी जो विक्रमादित्य, उसने किसकी उपाधि धारण की? शक विजय के बाद चंद्रगुप्त द्वितीय ने किसकी उपाधि धारण की? ऑप्शन देखिए, विक्रमादित्य, नेक्स्ट देवगुप्त, विक्रमांक या कुमारदित्य। तो यदि आपने प्रश्न बिल्कुल सही से सुना है जो मैंने अभी बोला था तो आप सही उत्तर तक पहुंच भी गए होंगे कि शक विजय के बाद चंद्रगुप्त द्वितीय ने किसकी उपाधि धारण की थी। तो बिल्कुल मैंने ही आपको बता दिया था क्वेश्चन बोलते वक्त, आंसर था विक्रमादित्य। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन, चंद्रगुप्त द्वितीय के समय कौन सा चीनी यात्री भारत आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के समय कौन सा चीनी यात्री भारत आया था? ऑप्शन देखिए, फाह्यान, वेनसांग, इत्सिंग या इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल नाम तो हमने तीनों के ही सुने हैं। अब चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में कौन आया था इन चीनी यात्री में से? तो इसका सही उत्तर होगा।
सही लगा रहे हैं, इसका आंसर है फाह्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन, तंजोर में भगवान शिव का राजराजेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? तंजोर में भगवान शिव का राजराजेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? ऑप्शन देखिए, राजेंद्र प्रथम ने, कुमार ने, राम सिंह ने या राजराज प्रथम ने। तो किसने बनवाया था? राजेंद्र प्रथम, कुमार, राम सिंह या राजराज प्रथम ने? आंसर इज राजराज प्रथम। यदि आपने राजराज प्रथम को यहाँ सही टिक किया है तो अपने को मार्क्स दें। क्वेश्चन सिक्सटीन है, भारत में पहली बार में अपने नाम के सोने के सिक्के किसने चलाए? यहाँ पर यह नहीं पूछा है कि सोने के सिक्के किसने प्रारंभ किए। भारत में पहली बार, कहाँ पर? भारत में अपने नाम के सोने के सिक्के किसने चलाए? कुषाणों ने, शकों ने, सातवाहन ने या गुप्त शासकों ने? अपने नाम के किसने चलाए? कुषाणों ने चलाए, शकों ने चलाए, सातवाहन ने या गुप्त शासकों ने? वो भी कहाँ का पूछा है? भारत में। तो इसका सही उत्तर होगा, सही आप याद कर रहे थे कि इसका कुषाणों ने, ठीक है, बिल्कुल सही गए हैं आप। कुषाणों ने पहली बार अपने नाम के सोने के सिक्के चलाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन, फिरोज शाह ने दासों के लिए कौन सा विभाग खोला? फिरोज शाह ने दासों के लिए कौन सा विभाग खोला? बिल्कुल दिल्ली सल्तनत प्रशासन का है ये प्रश्न। ऑप्शन देखिए, दीवाने मुस्तक राज, दीवाने बंदगान, दीवाने समा या वित्त विभाग। तो दासों के लिए कौन सा विभाग खोला था? देखिए दासों से एक हिंट मिल जाती है आपको, अब आप ऑप्शन सही चुन सकते हैं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, दीवाने बंदगान। नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन, आगरा नगर की स्थापना 1506 ईस्वी में किसने की? आगरा नगर की स्थापना 1506 ईस्वी में हुई और स्थापना किसने की? इब्राहिम लोदी, महमूद लोदी, सिकंदर लोदी या फिरोज शाह तुगलक? किसने की थी आगरा नगर की स्थापना? इब्राहिम लोदी, महमूद लोदी, सिकंदर लोदी या फिरोज शाह तुगलक? तो इनमें सही आंसर आपका क्या होगा? तो आपने टिक कर लिया होगा, आंसर होगा सिकंदर लोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन 19, दीवाने मुस्तक राज विभाग की स्थापना किसने की थी? दीवाने मुस्तक राज विभाग की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए है अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन बी है फिरोज शाह तुगलक, ऑप्शन सी है अकबर या महमूद लोदी।
देखिए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सीधे के सीधे एग्जाम में पूछा जाने वाले क्वेश्चन है। तो आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी, खानवा का युद्ध 1527 ईस्वी में किसके बीच हुआ था? ऑप्शन देखिए, बाबर और राणा सांगा के बीच, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच या अकबर और महाराणा प्रताप के बीच। तो ये सन से भी आप आइडिया लगा सकते हैं कि खानवा का युद्ध जो है वो किस किस के बीच में हुआ था। तो इसका राइट आंसर है बाबर और राणा सांगा के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन 21, किस शासक ने एलोरा में कैलाश मंदिर बनवाया? किस शासक ने एलोरा में कैलाश मंदिर बनवाया? ऑप्शन देखिए, कृष्ण प्रथम ने, कृष्ण द्वितीय ने, दंती दुर्ग ने या मिहिर भोज ने। किसने बनवाया था? एलोरा में कैलाश मंदिर किसने बनवाया था? तो देखिए, एलोरा में कैलाश मंदिर राष्ट्रकूटों ने बनवाया था। तो एक हिंट मैंने आपको दे दिया है। तो क्वेश्चन 21 देखिए, ए ऑप्शन कृष्ण प्रथम, कृष्ण द्वितीय, दंती दुर्ग या मिहिर भोज। तो इसका सही उत्तर होगा कृष्ण प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन 22, बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा या तुझके बाबरी किस भाषा में लिखी? किस भाषा में लिखी थी बाबर ने अपनी आत्मकथा? ऑप्शन ए अरबी भाषा, फारसी भाषा, प्राकृत भाषा या तुर्की भाषा। तो इन चारों में से आपका सही उत्तर क्या होगा? बाबर ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी थी? तो बिल्कुल ऑप्शन इसी तरीके से एग्जाम में पूछे जाते हैं कि हमको तो पहले आता था लेकिन ऑप्शन देखते ही हम परेशान हो गए। तो क्वेश्चन के आंसर इस तरीके से आप याद कीजिए क्वेश्चन आंसर सीरीज में कि आप बिल्कुल सही उत्तर लगा पाएं। इसीलिए मैं क्वेश्चन सीरीज में आपको ऑप्शन नहीं देती थी क्योंकि आपको राइट आंसर पता होगा तो ऑप्शन आप बिल्कुल एलिमिनेट कर देंगे। इसका सही आंसर होगा तुर्की भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन 23, अकबर का अंतिम अभियान 1601 ईस्वी में था, तो यह कौन सा था? ग्वालियर विजय, असीरगढ़ विजय, फिरोजपुर विजय या गुजरात विजय। तो इन चारों में से सही उत्तर कौन सा होगा? अकबर का अंतिम अभियान। अकबर ने बहुत सारे अभियान किए थे लेकिन यहाँ अंतिम के बारे में पूछा गया है। ग्वालियर विजय, असीरगढ़ विजय, फिरोजपुर विजय या गुजरात विजय। तो आप सही उत्तर लगा रहे हैं कि अकबर का अंतिम अभियान जो था वो बिल्कुल असीरगढ़ विजय ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन 24, औरंगजेब ने दक्कन का गवर्नर किसे नियुक्त किया? औरंगजेब ने दक्कन का गवर्नर किसे नियुक्त किया? इसका आंसर है दारा शिकोह, सवाई जयसिंह, मिर्जा राजा जयसिंह या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कौन सा सही आंसर होगा? इन चारों ऑप्शन में से सही आंसर कौन सा होगा? औरंगजेब ने दक्कन का गवर्नर किसे नियुक्त किया?
दारा शिकोह, सवाई जयसिंह, मिर्जा राजा जयसिंह या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए औरंगज़ेब जो था दारा शिकोह को तो बना नहीं सकता क्योंकि उससे तो उसका युद्ध ही रहता। तो अब इन दोनों ऑप्शन में से आप देखिए बी और सी में से, तो बिल्कुल सही लगाया है आपने कि जो मिर्जा राजा जयसिंह को उन्होंने दक्कन का गवर्नर नियुक्त किया था। किसने? औरंगज़ेब ने। चलिए आज का अंतिम प्रश्न है 25, आपको बताने हैं 25 में से आपने कितने सही किए। बिल्कुल कमेंट बॉक्स में मैं देखूँगी कि 24 और 25 लाने वाले कितने बच्चे थे। एंटीओकस प्रथम कौन था? एंटीओकस प्रथम कौन था? तो देखिए ऑप्शन, बिंदुसार के राज दरबार में एक यूनानी शासक, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार का यूनानी शासक, अशोक के दरबार का यूनानी शासक या सेल्यूकस निकेटर के दरबार का यूनानी शासक। एंटीओकस प्रथम कौन था? यूनानी शासक था, लेकिन किसके राज दरबार में? तो आंसर है इसका बिल्कुल सही आंसर जो आप जानते हैं, बिंदुसार के राज दरबार में एक यूनानी शासक। तो आप लोगों ने 25 में से कितने सही उत्तर किए हैं बिल्कुल कमेंट बॉक्स में सभी बच्चों को बताना है। जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन सीरीज को पढ़ेंगे, याद करेंगे, और यहाँ पर आपके 25 में से 25 आते हैं, 24 आते हैं, इसका मतलब आप तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे हो। और यदि नहीं आते हैं तो इसका मतलब है क्वेश्चन सीरीज को आपको दोबारा से पढ़ने की ज़रूरत है। और बिल्कुल यहाँ कोई ये नहीं सोचेगा कि क्वेश्चन सीरीज हमने एक बार पढ़ ली या दो बार पढ़ ली और हो गया, बिल्कुल नहीं, तीन चार बार रिवाइज करनी है। एग्जाम के आने तक आप रिवाइज करिए, रोज रिवाइज करिए, बिल्कुल एक भी चैप्टर जो है आपको छोड़ना नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.